जितने भी पेरेंट्स हैं आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। मैं विनोद डोभाल बिन्नी। अभी आप देख रहे होंगे मेरे चारों तरफ ये झाड़ियां हैं। मैं देहरादून के ओली गांव में आया हूं जो रायपुर के ठीक ऊपर है। यदि आप अपने बच्चों से प्यार करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है। जी हाँ दोस्तों, आपके बच्चे तब तक आपकी सुनेंगे जब तक वे छोटे रहते हैं, जब तक आप उन्हें स्कूल तक छोड़ने जाते हैं और उनकी छुट्टी होने से पहले उन्हें लेने के लिए उनके स्कूल के गेट में पहुंच जाते हैं। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं वो आपकी गिरफ्त से दूर होना शुरू हो जाते हैं। देहरादून जो अंग्रेज़ों के द्वारा बसाया गया था लंदन शहर की तर्ज पर, ये वही देहरादून है जिसे uttarakhand का वेनिस कहा जाता था। ये वही देहरादून है जो अपने आम और लीची के बागीचों के लिए जाना पहचाना जाता था। ये वही देहरादून है जो अपनी विश्व प्रसिद्ध बासमती के लिए जाना जाता था। धीरे धीरे देहरादून में आबादी बढ़ती गई। आज देहरादून न सिर्फ uttarakhand की अस्थायी राजधानी है बल्कि एक बहुत बड़ा एजुकेशन हब है। पहाड़ी जिलों से जब बच्चे इंटर पास करते हैं तो अधिकतर देहरादून में ही आते हैं और यहीं से अपनी आगे की शिक्षा दीक्षा ग्रहण करते हैं। आप जीतोड़ मेहनत करते हैं और दिन रात एक करके अपने बच्चों के लिए वो सब कुछ कर रहे हैं जो एक माता-पिता का कर्तव्य होता है। आप चाहते हैं कि बच्चों के लिए किसी भी प्रकार की कोई कमी ना हो, लेकिन क्या आप जानते हैं आपके बच्चे कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं? आज इन झाड़ियों के बीच कुछ ऐसा आपको दिखाने जा रहा हूं जिसे देखकर हो सके आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाए। क्या वास्तव में आपका बच्चा वही कर रहा है जो आप सोचते हो, या फिर आपके बच्चे आपकी गिरफ्त से बाहर हो चुके हैं और एक ऐसे रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं जहां से लौटना काफ़ी मुश्किल है? क्या कोई संभावना है कि आपके बच्चे उस जटिल रास्ते से, उस खतरनाक रास्ते से वापस आ जाएं जहां पहुंचकर उनकी सिर्फ और सिर्फ हानि है? जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो सुनकर आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। जी हाँ, ये बताना बहुत ज़रूरी है। आपके बच्चे drugs एडिक्टेड हो चुके हैं। जी हाँ, ये हर माँ बाप पे लागू नहीं होता है, लेकिन अधिकतर माँ बाप चेत जाएं, समझ जाएं कि उनके बच्चे नशीले पदार्थों का सेवन कर रहे हैं और इस जंगल में इन झाड़ियों के बीच का जो दृश्य है मैं उसे आपको दिखाऊंगा। और न जाने ऐसी ऐसी कई सारी झाड़ियां होंगी जहां पर ये नशे का खेल चल रहा है। स्मैक, तरह तरह की सिगरेटें, बीड़ी, शराब, बियर, इस जंगल में सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। आखिर नशीली वस्तुओं के अवशेष कहाँ से आ रहे हैं? सड़क की तरफ नज़र फिराओ तो यहाँ पे यूथ ही यूथ देखने को मिलते हैं। जाहिर सी बात है, कई बार हमने कई सारे यूथ को यहाँ पे सिगरेट पीते हुए देखा है, स्मैक करते हुए देखा है, बहुत ही घातक नशीले पदार्थों का सेवन करते हुए देखा है। आखिर ये पीढ़ी किस तरफ जा रही है? आखिर आपके सपने किस तरह से धूमिल हो रहे हैं? आप बहुत ही भोले भाले हैं। आप सोचते हैं कि हमारे बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं, अच्छे रास्ते पे हैं, आपको अपने संस्कारों पे भरोसा है। आप सोचते हो जैसे हम चल करके आए हैं वैसे हमारे बच्चे भी चलेंगे, लेकिन ये सच नहीं है। ज़माना बहुत तेज़ी से बदल रहा है। नशे की गिरफ्त में पूरा समाज हो चुका है। खास करके आज का जो युवा है वो इतना निर्भीक निडर हो चुका है कि उसे जरा सी भी परवाह नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं। माँ बाप की मेहनत को किस तरह से वो बर्बाद कर रहे हैं, किस तरह से उनके सपनों की धज्जियां उड़ा रहे हैं, आज इस वीडियो में आप देखने वाले हैं। आखिर हम क्या करें, इस खतरनाक राक्षस से कैसे बचें और अपने बच्चों को कैसे बचाएं, कैसे बचाएं इस समाज को, इस देश को। आर्मी की भर्ती के दौरान जब हमारे गढ़वाल क्षेत्र के अधिकतर युवा गए थे तो आपको मैं बताना चाहूँगा, फिजिकली अधिकतर बाहर हो चुके थे और उसका कारण भी कहीं ना कहीं नशा ही है। आखिर उन युवाओं की संगत से अपने बच्चों को कैसे बचाया जाए जो नशे की गिरफ्त में हैं और अब आपके बच्चों को भी नशे की गिरफ्त में धकेल रहे हैं। तो संभल जाइए, अपने बच्चों की खबर जरूर लीजिएगा और देखेगा इन झाड़ियों के बीच क्या-क्या है। तो ये देखेगा इस सिगरेट, इसके ठीक बगल में ये परफेक्ट रोल। जिस तरफ भी नज़र फिराएंगे ये पूरी की पूरी जो झाड़ियां हैं, न सिर्फ इसके अंदर बल्कि इसके बाहर भी ये तमाम नशीली वस्तुएं आपको नज़र आएंगी। और न सिर्फ यहाँ पे बल्कि आगे पीछे हर तरफ ये दृश्य देखने को मिलेगा। आखिर ये समाज किस तरफ जा रहा है? ये देखेगा, ये देखेगा यहाँ पे स्मैक लिया होगा और ये जिसका पेपर होता है इस तरह से ये जल के बाद में दिखाई देता है। ये बीड़ी, सिगरेट, बियर, हर तरह के नशे आज के युवा कर रहे हैं और बहुत ही घातक घातक नशे भी किए जा रहे हैं। और न सिर्फ बॉयज़ बल्कि गर्ल्स भी अब नशे की गिरफ्त में हैं और एक बार जब वो आदी हो जाते हैं तो इससे बच पाना उनके लिए बहुत मुश्किल है। इस बुरे मार्ग से वापस आना आसान नहीं है। ये देखिए, ये जितने भी रैपर आपको नज़र आ रहे हैं ये सब नशीली वस्तुओं के हैं। कुछ नमकीन, चिप्स, कुरकुरों को छोड़ दिया जाए तो जो कुछ भी यहाँ पे नज़र आता है वो सब तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट आदि आदि नशीली वस्तुओं के ही रैपर हैं। इन तमाम नशीले पदार्थों का सेवन ये युवा कर रहे हैं। ये युवा इस समाज को किस तरफ लेकर जाएंगे? सिगरेटों में तरह-तरह का नशा भरा जाता है और उसका सेवन करने वाला, उस नशे को धारण करने वाला ये यूथ कहीं ना कहीं हमारे समाज को, हमारे देश को, हमारे सपनों को धूमिल कर रहा है, तोड़ रहा है। ये जंगल और इसके आसपास के अन्य क्षेत्र जो कभी शराब की खाली बोतलों से भरे पड़े रहते थे, आप देख रहे होंगे कि अब यहाँ पे बोतलें बहुत कम नज़र आ रही हैं, क्योंकि अब जो कबाड़ी वाले हैं वो यहाँ पे आते हैं और यहाँ से तुरंत बोतलों को उठा करके ले जाते हैं। अब उन्हें मालूम हो गया है कि इस स्थान पर उन्हें बोतलों के रूप में कबाड़ा मिलेगा, जिससे उनका भी रोजगार चल रहा है और कहीं ना कहीं इन जंगलों से कांच की सफाई भी हो रही है। ये देखिए दोस्तों, एटीएम और नशीड़ियों के लिए इसकी फुल फॉर्म है अपनी तलब मिटाइए। ये देखिएगा, नशीड़ियों के लिए ये पूरा स्थान किसी जन्नत से कम नहीं है। उनके लिए यकीनन ये जन्नत हो सकता है, लेकिन हमारे लिए ये नरक स्थान है, क्योंकि युवा यहाँ पे न सिर्फ अपने माता-पिता के सपनों को बर्बाद कर रहे हैं, तोड़ रहे हैं, बल्कि अपने भविष्य के लिए भी ऐसे गड्ढे खोद रहे हैं जिस पर बहुत ही दुख है और नाश है। यदि आप अपने बच्चों से प्रेम करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। जी हाँ, देहरादून uttarakhand की अस्थायी राजधानी तो है ही, साथ ही साथ ये एजुकेशन का एक बहुत बड़ा हब है।
बच्चे जब पहाड़ी ज़िलों से इंटर पास करते हैं, बारहवीं करते हैं, तो आगे की शिक्षा के लिए देहरादून चले आते हैं। आप जीतोड़ मेहनत करते हैं अपने बच्चों की शिक्षा के लिए, लेकिन आपके बच्चे आपके पीठ पीछे क्या कर रहे हैं, जब आप ये जानेंगे तो आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। जी हाँ, ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इन झाड़ियों के बीच में तमाम वो नशीली वस्तुओं के अवशेष देखने को मिल रहे हैं, जो आज की डेट पे बहुत ही खतरनाक नशे के रूप में जाना जाता है। आखिर ये यहाँ कहाँ से पहुँच रहा है? कहीं आपके बच्चे यहाँ तो नहीं आते, यहाँ पे नशा तो नहीं करते, क्या उनकी संगत बिगड़ तो नहीं गई है? क्या आपका दायित्व तो है कभी उन्हें पूछने का, उनके बारे में जानने का, या फिर आंख मूंद कर उन पे विश्वास करके उनके लिए आप लगातार मेहनत करते हैं, उनके लिए खर्चा भेजते हैं, आपको लगता है वो जो भी कर रहे हैं सही कर रहे हैं? एक बार अवश्य जानिए, अपने बच्चों को समीप से पहचानिए, कहीं आपके बच्चे गलत रास्ते पर तो नहीं हैं, और यदि हैं तो संभल जाइए, समय रहते ही उन्हें बचा लीजिए। हर माँ बाप का, हर पेरेंट्स का ये परम कर्तव्य है।